नमस्कार, मैं Dr. Neelam Chaudhary, assistant professor, government law college, Ajmer. आज हम एलएलबी थर्ड ईयर के fourth paper labour and industrial law second में कर्मकार प्रतिकर अधिनियम 1923 द एम्प्लॉयज़ कंपनसेशन एक्ट 1923 के बारे में बात करेंगे। अभी जो हमारा टॉपिक चल रहा है वो चैप्टर सेकंड से रिलेटेड है, जिसमें हमें सेक्शन 15 से आगे कंटिन्यू करना है। सेक्शन 15 बात करता है मास्टर्स और नाविकों से संबंधित विशेष उपबंधों के बारे में। यह अधिनियम उन कर्मकारों की दशा में जो पोतों के मास्टर या नाविक हैं, निम्नलिखित उपांतरों के अध्ययन रहते हुए लागू होगा, अर्थात दुर्घटना की ओर प्रतिकर के दावे की सूचना की तामील वहाँ के सिवाय जहाँ की क्षत व्यक्ति पोत का मास्टर है, पोत के मास्टर पर ऐसे की जाएगी मानो वह नियोजक हो, किंतु जहाँ की पोत पर ही दुर्घटना हुई है और निशक्तता प्रारंभ हुई है, वहाँ किसी नाविक के लिए यह आवश्यक नहीं होगा कि वह दुर्घटना की कोई भी सूचना देवे। मास्टर या नाविक की मृत्यु हो जाने की दशा में प्रतिकर के लिए दावा दावेदार को मृत्यु का समाचार मिलने के पश्चात एक वर्ष के भीतर या जहाँ की पोत सब जनों के साथ नष्ट हो गया है या नष्ट हो गया समझा जाता है, वह उस तारीख से जिस तारीख को पोत ऐसे नष्ट हुआ या ऐसे नष्ट हुआ समझा जाता है 18 मास के भीतर किया जाएगा। परंतु इस बात के होते हुए भी कि कोई दावा इस उपधारा में यथा उपबंधित सम्यक समय के भीतर नहीं किया गया है, आयुक्त किसी भी मामले में प्रतिकर के किसी दावे को उस दशा में ग्रहण कर सकेगा जिसमें उसका समाधान हो जाता है कि दावा वैसा करने में असफलता पर्याप्त हेतुक से हुई थी। जहाँ की क्षत मास्टर या नाविक भारत के किसी भाग में या किसी विदेश में उन्मोचित कर दिया जाता है या पीछे छोड़ दिया जाता है, वहाँ उस भाग में के किसी न्यायाधीश या मजिस्ट्रेट द्वारा या उस विदेश में के किसी कौंसलीय ऑफिसर द्वारा किए गए और उस व्यक्ति द्वारा जिसके द्वारा वे लिए जाते हैं, केंद्रीय सरकार या किसी राज्य को पारेषित कोई भी अभिसाध्य दावा प्रवर्तित कराने की किन्हीं भी कार्रवाइयों में साक्ष्य में ग्राह्य होंगे। ए यदि अभिसाक्ष्य उस न्यायाधीश, मजिस्ट्रेट या कौंसिल ऑफिसर के हस्ताक्षर द्वारा अधिप्रमाणित हो जिसके सामने वह दिया गया है। बी यदि यथास्थिति प्रतिवादी या अभियुक्त व्यक्ति को स्वयं या अपने अभिकर्ता द्वारा साक्षी की प्रतिरक्षा करने का अवसर मिल गया था तथा सी, यदि अभिसाक्ष्य किसी दांडी कार्रवाई के दौरान किया गया था तो यह साबित होने पर कि अभिसाक्ष्य अभियुक्त व्यक्ति की उपस्थिति में ही दिया गया था और किसी भी मामले में उस व्यक्ति के हस्ताक्षर या पदीय हैसियत को साबित करना आवश्यक नहीं होगा जिसके द्वारा ऐसा कोई अभिसाक्ष्य हस्ताक्षरित किया गया प्रतीत होता है और ऐसे व्यक्ति द्वारा यह प्रमाण पत्र की प्रतिवादी या अभियुक्त व्यक्ति को साक्षी की प्रतिरक्षा करने का अवसर मिला था और यदि अभिसाक्ष्य किसी दांडी कार्रवाई में दिया गया था तो यह कि वह अभियुक्त व्यक्ति की उपस्थिति में किया गया था, तब के सिवाय जबकि तत्प्रतिकूल साबित कर दिया जाता है, इस बात का पर्याप्त साक्ष्य होगा कि उसे अवसर मिला था और अभिसाक्ष्य इस प्रकार दिया गया था। उस कालावधि के लिए कोई अर्धमासिक संदाय नहीं होगा जिसके दौरान पोत का स्वामी क्षत मास्टर या नाविक के भरण पोषण के व्ययों को वाणिज्यिक पोत परिवहन संबंधी किसी तत्समय प्रवृत्त विधि के अधीन चुकाने के लिए दायी है। क्लॉज फाइव, कोई भी प्रतिकर किसी ऐसी क्षति के लिए इस अधिनियम के अधीन संदेय न होगा जिसके लिए उपदान, भत्ते या पेंशन के संदान के लिए उपबंध pensions, navy, army, air force and mercantile marine act 1939 के अधीन बनाई गई war pension and detention allowances, mercantile marine etcetera scheme 1939 या war pension and detention allowances 1941 के अधीन या केंद्रीय सरकार द्वारा बनाए गए युद्ध पेंशन और निरोध भत्ते स्कीम 1942 के अधीन किया गया है। इस अधिनियम द्वारा अपेक्षित समय के भीतर सूचना देने या दावा करने या कार्रवाई प्रारंभ करने में असफलता किसी वैयक्तिक क्षति की बाबत इस अधिनियम के अधीन कार्रवाई के चलने के लिए वर्जन न होगा यदि उक्त क्षति की बाबत संदाय करने के लिए कोई आवेदन पूर्ववर्ती खंड में निर्दिष्ट स्कीमों में से किसी के अधीन कर दिया गया है तथा राज्य सरकार प्रमाणित कर दे कि उक्त आवेदन इस युक्तियुक्त विश्वास में किया गया था कि क्षति ऐसी थी जिसके लिए वह स्कीम जिसके अधीन आवेदन किया गया था संदायों के लिए उपबंध करती है और यह कि इस आधार पर कि वह क्षति ऐसी क्षति नहीं थी, वह आवेदन नामंजूर कर दिया गया था या उस आवेदन के अनुसरण में किए जाने वाले संदाय बंद कर दिए गए थे तथा उस तारीख से जिस तारीख को राज्य सरकार का उक्त प्रमाण पत्र कार्रवाई प्रारंभ करने वाले व्यक्ति को दिया गया था, एक मास के भीतर इस अधिनियम के अधीन कार्रवाई प्रारंभ कर दी जाएगी।
धारा पंद्रह के वायुयान के कर्मी दल के कैप्टन तथा अन्य सदस्यों से संबंधित विशेष प्रावधानों के बारे में बताती है। धारा पंद्रह बी कंपनियों तथा मोटरयानों के विदेशी कर्मचारियों से संबंधित जो विशेष उपबंध दिए गए हैं उनके बारे में बताती है कि किस प्रकार से कंपनी और मोटरयान अपने विदेश के कर्मचारियों से संबंधित किस प्रकार से कार्य करेंगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन आता है सेक्शन सिक्सटीन। सेक्शन सिक्सटीन बताता है रिटर्न्स एज टू कंपनसेशन, प्रतिकर के बारे में विवरणीय। राज्य सरकार शासकीय राजपत्र में अधिसूचना द्वारा निर्देश दे सकती है कि जो कर्मचारी है उसको नियोजित करने वाला हर व्यक्ति या ऐसे व्यक्तियों का अगर कोई विनिर्दिष्ट वर्ग है तो वह ऐसे समय और ऐसे प्रारूप में और ऐसे प्राधिकारों को जैसे अधिसूचना में विनिर्दिष्ट किए जाएँ, एक शुद्ध विवरणी भेजेगा जिसमें उन क्षतियों की संख्या होगी जिनके लिए नियोजक द्वारा पूर्वतन वर्ष के दौरान प्रतिकर दे दिया गया है और ऐसे प्रतिकर की रकम और प्रतिकर के बारे में ऐसी अन्य विशिष्टियाँ होंगी जैसी राज्य सरकार निर्दिष्ट करे। सेक्शन 17 संविदा द्वारा त्याग, कॉन्ट्रैक्टिंग आउट के बारे में बात करता है, जिसके अनुसार इस अधिनियम के प्रारंभ के चाहे पूर्व चाहे पश्चात की गई संविदा या करार जिसके द्वारा कोई कर्मकार नियोजक से या उसके अनुक्रम से उद्भूत वैयक्तिक क्षति के लिए नियोजक से प्रतिकर पाने के लिए किसी अधिकार का त्याग कर देता है, वहाँ एक वहाँ तक बातिल और शून्य होगा जहाँ तक कि वह इस अधिनियम के अधीन प्रतिकर देने के लिए किसी व्यक्ति के दायित्व को हटाने या कम करने के लिए तात्पर्य है। कहने का मतलब है कि अगर कोई भी जो कर्मचारी है, कर्मकार है, वह चाहकर भी नियोजक को उसके दायित्व से उन्मुक्ति प्रदान नहीं कर सकता है कि अगर कल को कोई भी इस प्रकार की दुर्घटना होती है तो जो नियोजक है, एम्प्लॉयर है, वो कंपनसेशन देने से बच जाए या कुछ प्रतिशत तक या पूर्ण रूप से। नेक्स्ट आता है सेक्शन सेवनटीन ए, जो जो एम्प्लॉयर है उसकी ड्यूटी बताता है कि जो एम्प्लॉयज़ के राइट हैं उनके बारे में वह एम्प्लॉयज़ को बताएगा। Duty of employer to inform employee of his rights.
नेक्स्ट आता है सेक्शन 18 जिसको कि अधिनियम में से हटा दिया गया है। उसके बाद जो कि बात करता था आयु के बारे में कि जो प्रूफ ऑफ एज है उसके बारे में। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन आता है सेक्शन 18 ए जो कि पेनल्टीज शास्तियों के बारे में बात करता है। इसके सेक्शन एक के अनुसार जो कोई क वह सूचना पुस्तक रखने में असफल रखे रहेगा जिसे रखने के लिए वह धारा 10 की उपधारा तीन के अधीन अपेक्षित है, अथवा बी आयुक्त को वह विवरण भेजने में असफल रहेगा जिसे भेजने के लिए वह धारा दस अ की उपधारा एक के अधीन अपेक्षित है, अथवा ग वह रिपोर्ट भेजने में असफल रहेगा जिसे भेजने के लिए वह धारा दस बी के अधीन अपेक्षित है, अथवा ग वह विवरणी देने में असफल रहेगा जिसे देने के लिए वह धारा 16 के अधीन अपेक्षित है। वह जुर्माने से जो कि एक लाख रुपए तक का हो सकेगा दंडित किया जाएगा। पहले ये जो जुर्माने का अमाउंट था वो पाँच हज़ार रुपये था, लेकिन जिसे बाद में बढ़ाकर एक लाख रुपए तक का कर दिया गया है। और उसकी जो लोअर लिमिट है वो फिफ्टी थाउजेंड रखी गई है। तो इसके ई सेक्शन में कहा गया है अगर ऊपर दी गई किसी भी प्रकार की कोई भी इंफॉर्मेशन को जो एम्प्लॉई है वो करने में असफल रहता है तो जो फाइन होगा which shall not be less than fifty thousand rupees but which may extend to one lakh rupees. ठीक है, तो पचास हज़ार से एक लाख तक का जुर्माने की बात की गई है। सेक्शन का जो क्लॉज टू है वो बताता है कि इस धारा के अधीन कोई भी अभियोजन आयुक्त के द्वारा या उसकी पूर्व मंजूरी से संस्थित किए जाने के सिवाय संस्थित नहीं किया जाएगा और कोई भी न्यायालय इस धारा के अधीन किसी अपराध का संज्ञान तब तक नहीं करेगा जब तक कि अपराध के लिए परिवाद उस तारीख से छः मास के भीतर नहीं किया जाता जिस तारीख को अभिकथित अपराध का किया जाना आयुक्त को ज्ञात हुआ है। नेक्स्ट आता है चैप्टर थ्री। चैप्टर थ्री की हेडिंग है आयुक्त कमिश्नर्स। चैप्टर थ्री में सेक्शन 19 से लेकर सेक्शन 31 तक कवर होते हैं, जिसमें सबसे पहले आता है सेक्शन 19। सेक्शन 19 की हेडिंग है आयुक्तों को निर्देश, रेफरेंस टू कमिश्नर्स।
धारा 19 के अनुसार यदि प्रतिकर देने के किसी व्यक्ति के दायित्व के विषय में कोई प्रश्न, जिसके अंतर्गत ये प्रश्न आता है कि क्षत व्यक्ति कर्मकार है या नहीं, या प्रतिकर की रकम या अस्तित्वावधि के विषय में कोई प्रश्न जिसके अंतर्गत निःशक्तता के प्रचार सॉरी प्रकार या विस्तार विषय प्रश्न आता है, इस अधिनियम के अधीन की किन्हीं कार्रवाइयों में उठता है तो वह प्रश्न करार के अभाव में आयुक्त द्वारा तय किया जाएगा। क्लॉज टू बताता है कि किसी भी सिविल न्यायालय को किसी ऐसे प्रश्न को जिसके लिए इस अधिनियम के द्वारा या अधीन यह अपेक्षित है कि वह आयुक्त द्वारा तय किया जाए या विनिश्चय किया जाए या उसके बारे में कार्रवाई आयुक्त द्वारा की जाए, तय करने, विनिश्चय करने या उसके बारे में कार्रवाई करने की या इस अधिनियम के अधीन उपगत किसी दायित्व को प्रवर्तित कराने की अधिकारिता नहीं होगी। कहने का मतलब है कि ये जो सारी पावर्स हैं वो कमिश्नर यानी कि आयुक्त को दी गई है, किसी सिविल कोर्ट को नहीं। आज हमने सेक्शन 19 तक देखा। नेक्स्ट सेक्शन में हम लोग जो सेक्शन 20 है वो आयुक्त की शक्तियों के नियुक्तियों के बारे में बात करता है, जो कि हम अपने नेक्स्ट ई लेक्चर में देखेंगे। Thank you.